हेलो गाइज, वेलकॉम तो डेकी अस्वर यूटीव चैनल और फाइनली दब वेट इस ओवर मतब शामी ने कमाल करके रख दिया है क्योंकि शामी ने लाउंच कर दिया अपना रेड्मी के 30 प्रो फ्लेक्शिप स्मार्टफोन बोएत ही över दस प्रैसपॉइंट पर यहां पर लाउंच कर रoye क्या कुछा आपको स्पैक्स लिखने को मिलते है क्या प्रैसपॉइंट पर लॉंच हुआ है इंडिया मैं का बा सकते है क्या प्रैसपॉइंट पा सकते है as well as मेरे honest opinion क्या है वो आप लोगे साथ मैं share करने वाला हूँ तो उसी बात पर करते हैं एक वीडियो को like ये वीडियो का like a target रक्टम 2000 likes का I hope क्या पर आप कर दोगे so guys चली वीडियो स्टार्ट करते हैं so friends वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पर आपको बता दूए रहा सुवे में मैंने एक और एक वीडियो दाला था Redmi Note 9 Pro Max जो के 25 सारी को पहला flash सेलता था तो क्यों cancel हो असका reason वगरा मैंने आपको बताया था नहीं देखे हो तो ये वीडियो देखने के बाद पिन कमेंड में डिस्किप्शन में लिंक दे दूँगा ज़रूर से वो वीडियो का आप चेक आउट कर सकते हो अब बात कर लेते हैं यहाँ पर Redmi K30 Pro फ्लेक्शी स्मार्ट फोन के बारे में है तो ये चाइना में फाइनली लॉच्छ हो चुका है जबर्दस प्राइस पोन्ट में आपको बताता है एंड में चलगे प्राइस पॉन्ट के बारे में बात करेंगे सबसे पहले आपको कमाल के स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ स्टार्ट करता हम यहाँ पर ये फोन के बिल और डिसाइं से तो अगेन आपको front में और back में actual glass मिल जाता है Gorilla Glass 5 के साथ में back में आपको जो है cod camera का circular type का design देखने को मिलता है तो looks and design के मामलों में ये phone काफी जबरदस्त है as well as display के बारे में बात करें जो के phone का hiding feature है यहाँ पर आपको 6.67 inch का एक bezel-less display देखने को मिल जाता है तो body ratio भी देखने को मिल जाता है तो display कमाल का है अगर 90 hertz रहता तो और बढ़िया रहता बढ़िया रहता बट स्टिल जो है आपको punch hole, notch वगरा से चुटकारा मिलके जो है बढ़िया सी super amolet bezel-less screen के साथ में आरप शामे ओलो ने provide करा है वो भी काफी बढ़िया brightness level के साथ में RAM and storage के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको अलग-अलग variant टीन variant देखने को मिलते है यहाँ पर जो starting variant है वो 6128 है फिर 8128 है फिर आपका 8256 GB storage देखने को मिल जाते है SD card का slot आपको देखने को नहीं मिलता है और dual sim का support देखने को मिल जाते है performance की बात करें तो यहाँ पर यह फोन का heading feature है क्योंकि यहाँ पर आपको snapdragon का 865G देखने को मिल जाते है जोकि 7NM technology पर बेस्ट है 5G chipset है और काफी powerful है Android मगर आप देखते हो तो उससे powerful chipset देखने को नहीं मिलता है तो performance यह फोन में आपको काफी मस देखने को मिलने वाली है as well as cameras के बारे में बात करें तो यह भी फोन का heading feature है क्योंकि यहाँ पर आपको back में cod camera का setup मिल जाता है जो primary sensor है वो आपको 64 megapixel का Sony IMX686 देखने को मिल जाता है as well as आपको 13 megapixel का ultra wide angle lens देखने को मिलता है 5 megapixel का macro lens है 2 megapixel का depth sensor है कमाल की बात यह है कि यहाँ पर आपको up to 8K तक क्या video recording यहाँ पर यह फोन से shoot कर सकते हो जो कि बहुत ही बढ़ी है और 960 fps तक क्या slow motion का भी यहाँ पर आपको support देखने को मिल जाता है selfie camera again आपको pop of selfie camera मिलता है 20 megapixel का thorn paper कमाल के लग रहे वैसे जब इंडिया में आएगा तो definitely test out करके आपको बता देंगे android version और UI के अगर हम बात करें तो out to the box आपको android 10 मिल जाता है यह भी आपका MIUI 11 पर run करता है sensors के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको सारे sensor देखने को मिल जाते है इंक्रूडिंग आपको in display fingerprint scanner देखने को मिल जाता है face unlock के साथ में NFC का support देगे 3.5 हम headphone jack देगे और speaker भी आपको काफी बढ़िया यहाँ पर quality का यहाँ पर provide करा गया है अगर हम बात करें यहाँ पर iPhone के battery life के बारे में तो यहाँ पर भी कोई compromise नहीं करे गाए 4700 image के आपको massive battery देखने को मिल जाती है type-c port के साथ में as well as यहाँ पर आपको 33 watt की जो है fast charging का support मिल जाता है और Xiaomi claim करता है कि 63 minutes में जो है यह आपको 0-100% charge करके दे देगा यह काफी कमाल की बात है तो यह पूरा flagship smartphone Redmi K30 Pro आपको देखने को मिलता है और दो lens में आपको OIS का support वहाँ पर देखने को मिलता है apart from that आपको जो दोनों smartphone same to same देखने को मिलते है अब K30 Pro के कमाल के price point के अगर हम बात करें तब expect करें रहेंगे 40,000, 50,000 ऐसा कुछ launch होए तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है जो base variant K30 Pro का 664, 128 वाला उसकी price point रखी गई है 2999 युवान इंडियान pricing में अगर अभी फिलाल convert करके देखते हो तो 32,000 रुपे का दिखने को बिलता है फिर उपर वाला variant जो है वह आपको थोड़ा price point आपको थोड़ा महंगा है पर जो base variant especially जो 32,000 से start हो रहा है काफी कमाल की बात है और बुझे परसली यहाँ पर यहाँ पर यह काफी बढ़िया लगा और आप बोल सकते हो वर्ल्ड का cheapest smartphone है तो कि आपको 8 snap dragon 865 और इतने बढ़िया feature के साथ में 32,000 रुपीस में देखने को मिल रहा है अब यहाँ इंडिया launch date के अगर हम बात करें तो mini time अभी आने वाला है तो यह मैने में तो possible नहीं है में में के around आप बोल सकते हो जो बताया चाहरा है first week of में के around जो है यह इंडिया में launch हो सकता है as well as यहाँ पर जो इंडिया price point के अगर हम बात करें तो 32,000 में चाइना में launch हो है तो अभी GST वगरा इंडिया में बनने वाली है तो लगबग आप expect कर सकते हो कि 34, 35,000 रुबीज के आसपास देखने को मिल सकते है और एक और एक चीज़ यहाँ पर है कि यह इंडिया में K30 Pro के नाम से भी आ सकते है यह और aggressive price point पर जो पोको F2 के नाम से भी आ सकते है क्योंकि हमने देखे तो जो regular K30 था वो पोको X2 के नाम से आया था तो में भी जो flagship smartphone है वो पोको F2 के नाम से इंडिया में launch हो सकते है यह इसा definitely possible है और अगर पोको की branding के साथ मात है तो definitely जो price point आपको 32-33,000 पर एक आसपसी देखने को मिलेगी तो guys यह थी मेरी वीडियो पर क्या मुझे कमेट सक्षन में बताना 32,000 रुपीस को देखते हुए आपके इसाब से फोन कैसा लगा क्या आपको अच्छा लगा यह से better option आपको market में दिखते है मुझे बताना नीचे कमेंट्स में सब्सक्राइब करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना में तो अब से क्लिए किसी वीडियो में जब तक के लिए थैंक यू